अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को स्टैंडर्ड सिक्स के Cell के बारे में पढ़ा रही हूँ। एक्चुअली में Cell होता क्या है? Cell को हिंदी में कोशिका बोलते हैं। और Cell की जो पढ़ाई जिस हम लोग इसमें करते हैं बॉटनी में, उसे हम लोग साइटोलॉजी पढ़ते हैं। Study of cell is known as cytology. तो Cell क्या है? आपने देखा होगा कि घर जब बनता है तो ईंटा ईंटा से लेकर के, ब्रिक से लेकर के घर बनाते हैं। छोटा छोटा ईंटा लेते हैं और घर बनाते हैं। इसी तरह से हमारा बॉडी या जितना भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सब Cell से बना हुआ है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि Cell का क्या डेफिनेशन होगा तो आप लोग बोल सकते हो cell is the basic unit of life. एक तो ये डेफिनेशन हुआ, एक हुआ cell is the structural and functional unit of life. माने कि अगर एक Cell के ही अंदर ही सारा Cell organelles होता है, सब जो भी इकाई है जीवन की वो Cell है। तो cell is the basic unit of life. और Cell को सबसे पहले किसने बनाया था? एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक नामक एक साइंटिस्ट ने, एक वैज्ञानिक ने Cell का आविष्कार किया था। उन्होंने किस चीज से आविष्कार किया था? वो छोटे छोटे कॉर्क होता है ना, जो देखते हो होम्योपैथिक की शीशी में जो ढक्कन लगाते हैं, उसी कॉर्क को उसने देखा था। तो उसने माइक्रोस्कोप के अंदर देखा था, माइक्रोस्कोप उसने खुद बनाया था। तो वो मतलब उसने देखा कि इसके अंदर बहुत छोटे छोटे कमरे हैं, उसे उसको उसने Cell नाम दिया जो कि डेड Cell था। तो उसके बाद से जब एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक आए तो उन्होंने जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का ये जो माइक्रोस्कोप उन्होंने बनाया, कंपाउंड माइक्रोस्कोप, सिंपल माइक्रोस्कोप, फिर उसमें देख के पता चला कि हमारा पूरा बॉडी जो है वो छोटे छोटे ईंटा की तरह छोटे छोटे Cell से मिल करके बनता है। और ये Cell जो है ये हर शेप साइज का होता है, ठीक है ना। और इनका शेप भी अलग अलग होता है, अलग अलग फंक्शंस होते हैं और अलग अलग तरह के इनके स्ट्रक्चर होते हैं। Cell जो होता है वो आपको या तो कुछ एक Cell का ही, कुछ ऐसी लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो वो एक Cell के ही बनता है, जिसे हम लोग बोलते हैं यूनिसेलुलर। जैसे कि आपका अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, नॉस्टॉक हो गया, है ना, ये जो छोटे छोटे होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म। और कुछ Cell जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं, यानी बहुत सारे Cell से मिल करके बने होते हैं। तो जैसे हम लोगों का, हम लोग तो एक Cell से नहीं मिल करके बने हैं, हम लोग करोड़ों के करोड़ों मिलियंस ऑफ मिलियन Cell के बने हुए, है ना। तो Cell बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि Cell होता क्या है। तो इसका डेफिनेशन होगा cell is the basic unit of life, cell is the structural and functional unit of life. इसका इन्वेंशन किसने किया था? और रॉबर्ट हुक ने किया था। और ये जो है ये बहुत तरह का शेप और साइज में होता है। ये एक Cell का भी बनता है जैसे अमीबा, और मल्टी सेलुलर यानी बहुत सारे सेलों का भी बनता है। चलिए हम आज अभी Cell के बारे में इतना बताए हैं, अब हम इसके और बताएंगे कि जैसे सबसे बड़ा Cell कौन होता है? नर्व Cell होता है जो कि ब्रेन का। और सबसे छोटा Cell जो होता है वो हमारा आरबीसी डब्ल्यूबीसी के एक Cell होता है, वो सबसे छोटा Cell होता है ना। या जितने भी बैक्टीरिया वायरस हैं वो सब छोटे Cell होते हैं। बर्ड्स का, ऑस्ट्रिच का जो अंडा होता है वो भी एक तरह का Cell ही है ना। तो ये Cell अलग अलग शेप का होता है और अलग अलग साइज का। और ये नहीं है कि अगर छोटा है Cell तो उसका फंक्शन कम होगा। पूरा जो बॉडी के हिसाब से Cell नहीं ये किया सकता है। जैसे कि आप एक चूहा का नर्व Cell ले लीजिए और एक हाथी का नर्व Cell ले लीजिए, तो ये दोनों का फंक्शन बड़ा ज़्यादा होता है नर्व Cell का, तो उसका डिपेंड साइज जो होता है वो उसके फंक्शन पे ये करता है। यानी कि अगर छोटा एनिमल है तो उसका छोटा Cell होगा। नर्व Cell जो है वो सबसे बड़ा Cell है, चाहे वो चूहा का हो चाहे वो एलिफेंट का हो। और तो इसका साइज डिपेंड करता है उसके फंक्शन पर। तो आज इतना ही, अब हम इसका सेकंड क्लास में इसके और डिटेल्स बताएंगे। Okay, take care.